A very good evening to all of you. नमस्ते, मैं हूं Sona Sharma, स्वागत करती हूं आप सभी का adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। सो, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, शुरुआत करने वाले हैं एक बहुत ही अमेजिंग सी सीरीज की, या फिर मैं बोल सकती हूँ आपकी लाइफ लॉन्ग आपको याद रहेगी ये सीरीज, क्योंकि ये आपकी एक फाउंडेशन बनाने वाली है, एक बेस बनाने वाली है रीजनिंग का। ये आपकी पहली और आखिरी फाउंडेशन होनी चाहिए, इसका हम पूरा ध्यान रखेंगे, पर आपको भी रखना पड़ेगा। साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस हम आपको बताएंगे जो आपको डेली बेसिस पे करने होंगे। आ, तो चलिए फिर एक बार स्टार्ट करते हैं हमारे बहुत ही आ, शानदार से सेशन को। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगी, इस वीडियो के लिंक को अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर कर देंगे और इस वीडियो को दिल से लाइक कर देंगे। तो अदिति, मोहम्मद आसिफ, अरुण, रूपाली, ब्यूटी, सनी और शेखर रेड्डी, सब लोग, नेहा भी आ गई है, तो जल्दी से आप सब और लोगों को भी बुला लेंगे और फिर हम स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। तो ये क्या है, हमारी बैंकिंग प्रीमियम classes एंड सबसे जो मेरी जो फेवरेट है इसमें जो line, that is beginner to pro. मतलब अगर आप स्टार्टिंग भी कर रहे हैं तो हम आपको वहां से प्रो लेवल तक लेके जाएंगे, मतलब प्री से मेंस तक की तैयारी कराई जाएगी। अगर हमें कुछ नहीं आता तो एक, एक टाइम पे ऐसा भी कुछ होने लगेगा कि आपको उस चैप्टर से रिलेटेड हर एक चीज़ आने लगेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो यहाँ पे आज हम SYLLOGISM करने वाले हैं, ठीक है, SYLLOGISM। और यहाँ पे आपने अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, हमारा आने का पता जिससे कि आपको पहले ही चल जाए। और adda247 की ऐप नहीं है तो इसे भी डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, आप मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पे, ठीक है। तो Sona Sharma रीजनिंग ऑफिशियल adda247 पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे से अगर कोई भी आपको क्वेरी हो तो ज़रूर वहाँ पे पूछिएगा। कोई भी कोर्स में एनरोल कराने के लिए bank महापैक और bank महापैक प्लस, जहाँ पे प्री से इंटरव्यू तक की तैयारी कराई जाती है, आ, तो इन किसी भी bank महापैक में एनरोल कराते समय या किसी भी कोर्स में एनरोल कराते समय वाई चार सौ चालीस का इस्तेमाल कीजिएगा, आ, तो आपको 78% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। एस रीजनिंग हम रिकमेंड करते हैं आप सभी को। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स भी आ चुके हैं और मैं वेट कर रही थी आप सभी का। तो राकेश, शिवानी, अनुराग, अजय और कमलेश, ठीक है, तो सब आ गए हैं। श्रेया भी आ चुकी होंगी I think, और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। रश्मि, श्रेया, कहाँ हैं आप लोग? हाँ ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करें। ओके, तो आज हम SYLLOGISM का बिल्कुल बेसिक लेवल से आ, हम आपको बताने वाले हैं।
I am really sorry. हाँ, तो SYLLOGISM को बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि हम इसमें कवर क्या-क्या करने वाले हैं। तो SYLLOGISM में अगर प्री में देखा जाए तो प्री में आपको तीन टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। मेंस में भी इनमें से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वो टाइप्स लिख लेते हैं। सबसे पहले हम आपको बिल्कुल बेसिक सिलॉग्स कराएंगे। तो यहाँ पे जो आपके टाइप वन सिलॉग्स होंगे जो आज हम पढ़ने वाले हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो है हमारे बेसिक सिलॉग्स का बिल्कुल बेसिक पढ़ेंगे कि भाई होता क्या है। टाइप टू जब आएगा हमारा तो टाइप टू में हम पढ़ने वाले हैं इसके आइदर और केसेस, ये भी हम आज ही बताएंगे आपको। फिर टाइप थ्री में हम आपको बताएंगे पॉसिबिलिटी के केसेस, जो आजकल बहुत ट्रेंडिंग है, मतलब कि बेसिक अगर आ गया तो उसी के साथ थोड़ा बहुत रिलेट करके हमें पॉसिबिलिटी सीखना होगा। टाइप फोर में मैं आपको कराऊंगी न्यू पैटर्न के SYLLOGISM। अब आप बोलेंगे मैम SYLLOGISM में भी न्यू पैटर्न बता रहे हैं, हमने तो इतने ही केसेस देखे थे। जी नहीं, इसके अलावा भी SYLLOGISM में एक न्यू पैटर्न केस होता है जिसे हम बोल सकते हैं कोडेड SYLLOGISM, ठीक है। तो ये न्यू पैटर्न SYLLOGISM भी मैं आपको कराऊंगी। और कोडेड SYLLOGISM आपको अगर इस साल की बात करूं तो इस साल के काफ़ी अच्छे लेवल के एग्जाम्स में देखने को मिला था। जनवरी में जो ibps po का मेंस हुआ था उसमें कोडेड SYLLOGISM आया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके मेंस के लिए और ये सब इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके प्री प्लस मेंस दोनों के लिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ आपको मिल जाएगी, वो बोल रहे हैं, पूछ रही है, अनुराग पूछ रहे हैं कि मैम नोट्स कहाँ मिलेंगे। पीडीएफ आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, बट उसका थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा। कुछ, अ, ये सेशन खत्म होने के कुछ टाइम बाद ही मिलेगी, ठीक है, पर हाँ चौबीस घंटे के अंदर मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करें। रिवर्स SYLLOGISM करा दिया जाएगा, आप डोंट वरी, हर एक चीज़ यहाँ पे कराई जाएगी, ठीक है, हर एक चीज़। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। न्यू पैटर्न केसेस में मैं आपको सब चीज़ करवा दूंगी और उसके बाद हम SYLLOGISM की ओवरऑल एक Practice भी करेंगे, ठीक है। चलिए Basic Concept, तो आज हम करने वाले हैं टाइप वन, ठीक है। Basic Concept में अब क्या होगा, SYLLOGISM आपको क्या मिलता क्या है एक्चुअली SYLLOGISM के क्वेश्चंस में आपको स्टेटमेंट, कथन दिए होते हैं, उसके नीचे कुछ कंक्लूजन्स मतलब कि निष्कर्ष दिए होते हैं, उसके नीचे मिलते हैं आपको पांच ऑप्शन और उन पांच ऑप्शन में से आपको कोई एक ऑप्शन टिक करना होता है, राइट। ये होता है आपका SYLLOGISM के क्वेश्चंस। अब इसमें स्टार्टिंग में बहुत साल पहले की बात है जब पॉसिबिलिटी के केसेस नहीं आए थे तो बस दो केसेस, अ, चलते थे एग्जाम्स में, वो थे टाइप वन और टाइप टू, मतलब कि बेसिक और आइदर और के केसेस। आज हम देखेंगे उन्हीं बेसिक, अ, कॉन्सेप्ट को आज हम करने वाले हैं, मतलब कि टाइप वन SYLLOGISM का।
अब ये जो बेसिक है, मतलब ये जो पूरा फंडामेंटल है सिलॉक्स का, ये चार पिलर्स पर टिका हुआ है, ठीक है। तो ये चार पिलर्स क्या-क्या है? इनमें आपके चार पिलर्स में एक है कुछ, एक है कुछ नहीं, एक है सभी और एक है कोई भी नहीं। मतलब थोड़ा अजीब लग रहा होगा, बट हाँ, ये ही चार स्टेटमेंट आपको पढ़ने होंगे। बस इसी में पूरा निचोड़ है SYLLOGISM का। एक आएगा आपका सम ए आर बी, एक आएगा आपका some A are not B, एक आएगा no A is B, and last all A are B. बस ये चार स्टेटमेंट्स के अकॉर्डिंग हम आपको वेन बताएंगे, उसके अकॉर्डिंग कुछ कंक्लूजन्स बताएंगे और फिर पूरा चैप्टर का जो बेसिक निचोड़ है वो आपके सामने क्लियर हो जाएगा। अब देखिए टाइप वन में एक्चुअली हम आपको कराने क्या वाले हैं, हम आपको बताएंगे कि कोई भी निष्कर्ष आपका सही और गलत कब होता है डेफिनेट केस में, ठीक है, not in possibility but in definite case. तो डेफिनेट केस मतलब कि जब आपसे वो कंक्लूजन की डिमांड कर रहा हो, या फिर हम बोल सकते हैं जब वो आपसे, अ, आंसर मांग रहा हो और उसे क्या चाहिए हो, पूरी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी चाहिए हो, मतलब वहां पे पॉसिबिलिटी या संभावना जैसा कुछ भी नहीं दिखेगा। वहां पे आपको मिलेगा, वहां पे आपको मिलेंगे डायरेक्ट सेंटेंसेस, डायरेक्ट एक कंक्लूजन मिलेगा। फॉर एग्जांपल वो डायरेक्ट कहेंगे कुछ मैंगो पपाया है और उसके अकॉर्डिंग कुछ वेन बना होगा, उसको देख के आपको बताना होगा क्या ये सही है या गलत। जब आप उस पे हंड्रेड परसेंट श्योर होंगे ओनली तभी आप उस कंक्लूजन को सही करोगे, वरना अगर आपको उस पे श्योरिटी नहीं है और थोड़ा सा भी संदेह है तो आप उसे रॉन्ग कर देंगे। मतलब कोई भी कंक्लूजन सही कब होगा, जब आपको उस पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी। तो यहाँ पे जब आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी किसी भी कंक्लूजन पे, तभी आप उसे राइट करेंगे। दूसरी चीज, आपका निष्कर्ष कंक्लूजन कभी भी आपके कथन के विरुद्ध नहीं जाएगा, मतलब it should never opposes your statement, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं अगेंस्ट नहीं होगा स्टेटमेंट के, ठीक है।
For example if I say, मैं अगर आपको आके कहती हूँ कि आप सभी विद्यार्थी हैं, अब मैंने बोल दिया आप सभी स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके निष्कर्ष निकाले, अब आप बताना सही या गलत। मैंने तो बोल दिया, स्टेटमेंट बोल दिया ये सभी स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके बोले इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स नहीं हैं, तो आप क्या बोलेंगे, इनका निष्कर्ष 100% गलत है, क्योंकि ये क्या किया इसने, इसने स्टेटमेंट के ना अपोजिट बात कर दी, इसलिए, इसलिए यहाँ पे नॉट अगेंस्ट योर स्टेटमेंट, कोई भी कंक्लूजन आपके स्टेटमेंट के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। अगेंस्ट कब होता है, जब वो आपसे ठीक विपरीत बात कर रहा होता है। अगर वो अगेंस्ट हो जाता है आपके स्टेटमेंट के, तो वो वाला निष्कर्ष जो होगा वो गलत हो जाएगा। तीसरी चीज हमेशा याद रखिएगा, statement is always truth. Statement सत्य है, उसे भगवान मान लीजिए, है ना। तो यहाँ पे स्टेटमेंट इज ट्रुथ, उस पर शक मत कीजिएगा। वो बोलेगा ब्लू ग्रीन है, आप बोलेंगे हाँ है, और वो कुछ भी बोल सकता है, ठीक है, तो उसे दिल पे मत लीजिएगा। चलिए फिर आगे चले। बस ये था आपका एक छोटा सा कॉन्सेप्ट। अगर कुछ क्वेरीज हो तो हाँ अनुराग जी पूछिए ना, यहाँ पे क्वेरीज, हम यहाँ पे खड़े हैं ना। हम्म, रॉन्ग होगा, वेरी गुड। चलिए फिर आगे चलते हैं, ठीक है। अब आ गए हम हमारे वन ऑफ द पिलर्स पे, मतलब कि एक पिलर पे। कोई भी स्टेटमेंट पढ़ने के बाद हम एक वेन डायग्राम बनाएंगे। एक मेथड होता है 150 रूल, मैं उसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती हूँ और ना ही आप उसे, अ, सोचते होंगे कि उसे अप्लाई किया जाए, क्योंकि हमें बैंकिंग के एग्जाम्स में या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या चाहिए होती है, हमें चाहिए होती है एक्यूरेसी, और एक्यूरेसी आपके वेन डायग्राम से ही बनती है। इसलिए चाहे आपको एक दो सेकेंड, अ, ज़्यादा भी लग जाए, लेकिन एक्यूरेसी आपकी नहीं जानी चाहिए। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे हम, अ, वेन डायग्राम बनाएंगे और वेन डायग्राम के अकॉर्डिंग हम कैसे एज्यूम करेंगे हर एक चीज़ को, या फिर किसी भी निष्कर्ष को कब सही और कब गलत करेंगे। एक बात और मैं बताना चाहूँगी, यहाँ पे हमें तीन रिश्ते, अ, देखने को मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब कि एक तो होगा हमें सम मिलेगा, एक नो मिलेगा, एक ऑल मिलेगा, ठीक है। कुछ, कोई भी नहीं या फिर सभी, ये तीन ही रिश्ते होते हैं। तो चलिए आइए, ओके सिमरन, अ, मैं देख के आपको करती हूँ रिप्लाई, ठीक है। हाँ आइए, यहाँ पे आपका स्टेटमेंट है सम ए आर बी, कुछ ए बी है, इसको देखते ही हम एक वेन बनाएंगे। ए का कुछ पार्ट बी में आ गया, इसका हिंदी यहाँ पे सारा दे रखा है, ठीक है। फिर ये बोलते हैं पहला कंक्लूजन, अब बताइए कौन सा कंक्लूजन सही और कौन सा गलत। पहला कंक्लूजन है कुछ बी ए है, बी का कुछ हिस्सा ए में है, हाँ जी ये है तो 100% श्योरिटी है, हाँ है, इसलिए कर दीजिए इसे सही।
Some A are not B, कुछ ए बी में नहीं है। अब हम बोलेंगे ए का कुछ हिस्सा बी में है ये तो पता है, लेकिन ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है इसकी हमें गारंटी नहीं है। अब आप बोलेंगे मैम जो आपका हमेशा क्वेश्चन रहता है, मैम ये जो पार्ट है ए का ये थोड़े ना बी में है, तो बोलिए ना ये सही है। मैं बोलूंगी ये सही हो भी सकता है और नहीं भी, गारंटी नहीं है मुझे इसकी। क्यों नहीं है? क्योंकि जब भी नो का रिश्ता वो बताएगा तो वो आपको कुछ ऐसे नो के लिए कुछ स्ट्रेट लाइन करके उस पर क्रॉस बना देगा। अगर ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा, इसका मतलब ए में कुछ पार्ट शो करके वो बी से उसका क्रॉस का रिश्ता दिखाएगा, मतलब नो का रिश्ता दिखाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे तो नो का कुछ नहीं दिख रहा ना, सब पॉजिटिव पॉजिटिव है, इसलिए ये बात हम बोलेंगे हमें खुद नहीं पता कि ए का कुछ हिस्सा बी में है, मतलब है तो पता है पर नहीं है इसकी गारंटी नहीं है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक से हम आपको बता रहे हैं। आइए ओनली फर्स्ट फॉलो बता रही है Shreya and, uh, she is here. ठीक है, चलिए वेरी गुड। विद्या भी बता रही है, विशाल, गगन भी आ चुके हैं, okay very good. Uh, some B are not A. Similarly अभी अभी जो समझाया बी का कुछ हिस्सा ए में नहीं है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, क्योंकि देखो एक्चुअली होता क्या है ना, बी का ये हिस्सा ए में है इसके बारे में हमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, लेकिन बी का ये हिस्सा इस ए से क्या रिश्ता रखता है ये हमें खुद नहीं पता, और जब हमें ही नहीं पता तो हम कैसे बोल दें कि कुछ हिस्सा नहीं है ए में, तो ये भी हो जाएगा गलत। ऑल ए आर बी, क्या सभी ए बी के अंदर दिख रहे हैं? नहीं जी, हमें नहीं पता, इतने दिख रहे हैं ना, इतने की ही बात कीजिए, गलत हो गया। ऑल बी आर ए, सभी बी ए के अंदर है, फिर गलत हो गया। नो ए इज बी, जब भी नो बोले ना मतलब कि कोई भी ए बी में नहीं है। अरे एक बात बताओ, कोई भी ए बी में नहीं है, एक सेकेंड ये क्या गया है, ओके, uh, कोई भी ए बी में नहीं है, इट मीन्स नो मतलब दोनों अलग अलग बैठेंगे। और यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे तो ए का कुछ हिस्सा बी में है। अब मैंने आपको तीन पॉइंट्स इससे पहले समझाए थे, वो बस ऐसी समझाने के लिए नहीं, यहाँ पे अप्लाई होने थे वो पॉइंट्स, मतलब यहाँ पे उसका एप्लीकेशन था। मैंने आपको बोला था कभी भी आपका जो भी निष्कर्ष होता है ना, आपके स्टेटमेंट के अपोजिट नहीं जाना चाहिए, मतलब कि उसके अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे ये बोल रहे हैं कुछ ए बी में है, स्टेटमेंट तो यही कह रहे हैं। यहाँ पे ये बोल रहे हैं भाई कोई भी ए बी में नहीं होगा, दोनों अलग होंगे। हम बोलेंगे आप तो हमारे स्टेटमेंट पे ही शक कर रहे हो, स्टेटमेंट के अगेंस्ट जा रहे हो, तो आप बिल्कुल गलत हैं। या फिर यहाँ पे देख के बता सकते हैं ना। और नो बी इज ए, हम बोलेंगे नहीं, नो मतलब कोई भी बी ए में नहीं है, तो आप तो गलत कह रहे हैं, ये तो हंड्रेड परसेंट गलत है। समझ में आई बात? हम्म। आगे चले, चलिए यहाँ पे ओनली फर्स्ट इज राइट, तो आप सब सही थे जिन्होंने भी आंसर किया था। अब आ गया है हमारा दूसरा statement, all A R B. देखिए मैंने आपको बोला है जितने भी अभी हमें स्टूडेंट्स ज्वाइन कर रहे हैं तो उन्हें एक बार मैं फिर से बता दूं, हम SYLLOGISM को फोर पार्ट्स में कंप्लीट करने वाले हैं।
उस टाइम थोड़े कम स्टूडेंट्स थे। पहला टाइप हम कर रहे हैं जो बेसिक है, उसके बाद आज हम इधर आइदर और के भी कॉन्सेप्ट सीखेंगे, कुछ क्वेश्चंस भी देख लेंगे। उसके बाद मैं आपको पॉसिबिलिटी बताऊंगी और उसके बाद new pattern cases. New pattern cases में आपके मेंस के क्वेश्चंस तो होंगे ही, जैसे कि कोडेड SYLLOGISM, और कुछ न्यू पैटर्न वर्ड्स को भी आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगी उससे, ठीक है। जैसे कि आजकल यूज हो रही है can be, can never be, आजकल यूज हो रहे हैं at least, at most, maximum, minimum, कम से कम, ज़्यादातर, ये सभी वर्ड्स को हम किस तरीके से यूज करेंगे या फिर परसेंटेज बेस्ड SYLLOGISM कैसे किए जाते हैं, वो सब भी मैं इसी में बताऊंगी, ठीक है। तो आपको बस जुड़े रहना है डेली बेसिस पे 10 बजे यहाँ पे, और SYLLOGISM की तो हम छुट्टी कर देंगे, बहुत अच्छी तरीके से इसे कर लेंगे। चलिए फिर सभी ये भी है तो सबसे पहले हम वेन बनाएंगे। अब एक बात और, हर एक जो सेंटेंस होता है, एक बात तो मैं ये बोल दूं कि जो भाई जो भी सेंटेंस बोल रही होती हूँ ना, जो भी निकल रहा होता है, सभी सेंटेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ध्यान रखा रखा करिए। जैसे अभी मैं जो बोलने वाली हूँ, मैं ये बोलने वाली हूँ कि SYLLOGISM के एक स्टेटमेंट के बहुत सारे डायग्राम्स बन सकते हैं। अब उसमें पॉसिबल और स्टैंडर्ड डायग्राम्स होते हैं। हम कौन से डायग्राम बनाते हैं? स्टैंडर्ड डायग्राम। स्टैंडर्ड डायग्राम वो डायग्राम होता है जिसके बेसिस पे हमें करेक्ट कंक्लूजन मिल जाता है हमेशा, ठीक है। रियलिटी में अगर देखा जाए या पुराने ज़माने की बात की जाए तो होता क्या था, आपके स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बहुत सारे डायग्राम्स बनाए जाते थे, पॉसिबल भी और स्टैंडर्ड भी। उन सभी डायग्राम्स के बेसिस पे हम कंक्लूजन देखते थे। अगर वो कंक्लूजन, वो एक कंक्लूजन हर एक डायग्राम में सही बैठ रहा है तो वो कंक्लूजन बिल्कुल सही हो जाता था, और अगर वो एक भी कंक्लूजन में, एक भी डायग्राम में वो कंक्लूजन गलत हो जाता था तो वो कंक्लूजन रॉन्ग हो जाता था। समझ में आई बात मैम? एक बार <clears throat> ये क्या है, मुझे लगा कुछ बहुत अच्छी बात लिखी होगी। बोल रहे मैम एक बार हंस दो। ऐसा कौन सा मोमेंट होता है जब मैं हंसती नहीं हूँ? मैं हंसते हंसते ही पढ़ाती हूँ, ठीक है, एंजॉय करते करते, तो वो वो नेचुरल है। चलिए <clears throat> मुझे लगा आप कुछ पूछ रहे हैं हमसे। चलिए आइए, पहला कंक्लूजन, कुछ बी ए है, बी का कुछ हिस्सा ए में है क्या, दिख रहा है क्या? हाँ, आप बोलेंगे मैम ये है तो बी का हिस्सा ए में, सही हो गया। Some A are not B, क्या ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है? अरे यार सभी ए बी के अंदर है, मैंने बोला ना आप सभी स्टूडेंट्स हैं, स्टेटमेंट बोल दिया। अब कोई आके बोले कि आप इनमें इन, ये जो बैठे हैं ना इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स नहीं है, ऐसा हो सकता है, बट हाँ जब हम SYLLOGISM की बात करते हैं तो ये बात बिल्कुल गलत होगी, क्योंकि मैंने क्या स्टेटमेंट दी, ये सभी स्टूडेंट्स है, और जब मैंने बोल दिया तो आके कोई अब क्या बोल रहा है कि इनमें से कुछ स्टूडेंट्स नहीं है, तो वो पक्की तौर पे गलत बात कह रहा है, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही हो गया, जब सभी ए बी के अंदर है तो कुछ ए बी कैसे नहीं होंगे जी, ये तो गलत है बिल्कुल। Some B are not A, अब बहुत ध्यान से देखना, आप बोलोगे मैम बी का जो ये वाला पार्ट है ना ये ए में नहीं है, तो ये तो सही है, हमें दिख रहा है। मैंने बोला नो वाला दिखा क्या आपको ऐसा कुछ?
बी का कुछ हिस्सा नो का रिश्ता बना रहा है क्या? नो के लिए क्रॉस चाहिए, क्रॉस नहीं दिख रहा है ना, तो ये क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। सम ए आर बी, कुछ ए बी है, आप सभी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आप सभी स्टूडेंट्स हैं। और फिर कोई आके बोले कि इनमें से कुछ स्टूडेंट्स हैं, तो ये सही होगा या गलत? अरे सही होगा ना। एक बात याद रखना, जो मुझे पता है आपके माइंड में क्या चल रही होगी, आप बोलेंगे मैम कुछ नहीं सभी हैं। मैंने बोला उसने कुछ गलत थोड़ी ना कहा है। मैंने एक बॉक्स दिया चॉकलेट्स का, मैंने बोला इनमें सभी ना किटकैट रखी है। अब वो आके बोल देगा इनमें से कुछ किटकैट है, आप बोलोगे हाँ श्योरिटी तो है, तो ये कंक्लूजन बिल्कुल सही हो जाएगा। जब सभी किटकैट है तो कुछ चॉकलेट्स भी किटकैट ही होगी। ऐसे ही आ, मैंने आपको रिप्लेस कर दिया अभी चॉकलेट से, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी अगर बात करूँ, आप सभी स्टूडेंट्स हैं, कोई आके आके बोले इनमें से कुछ स्टूडेंट्स हैं, तो यह राइट कंक्लूजन होगा, क्योंकि वो बचे हुए लोगों के बारे में कुछ टिप्पणी नहीं दे रहा है, वो बोल रहा है कुछ लोग तो स्टूडेंट्स पक्का है। हम बोलेंगे हाँ ये बात तो सही है, जब सभी हैं तो कुछ तो होंगे ही। ऑल बी आ रहे, क्या सभी बी ए के अंदर दिख रहे हैं क्या? हम बोलेंगे भाई ए बी का ये वाला हिस्सा ए के अंदर है या नहीं है हमें नहीं पता, तो भाई when we are not hundred percent sure we can't conclude. आगे देखिएगा, यहाँ पे हो गए हम चार छः सौ पार, तो थैंक यू एवरीवन छः सौ पार करने के लिए। और एक दिन ये हमें हज़ार पार भी लेके जाना है और वो दिन आज भी हो सकता है, बस आप लोगों को शेयर करना होगा इस सेशन को दूर तक, और यहाँ पे अ, सभी को बुला लेना होगा if you are enjoying the session. और लाइक्स इतने कम क्यों, लाइक्स भी कीजिए प्लीज़। चलिए <laughs> हाँ संजय जी, हम वापस आ गए हैं और अब ये कोर्स बिल्कुल आ, आ, दौड़ेगा, अब रुकेगा नहीं ये। चलिए, नो ए इज बी. अब देखो इसने क्या किया, कथन के विरुद्ध बात कर रहा है। अरे भाई सभी ए बी के अंदर है, क्या बात कर रहे हो? बोल रहा है कोई भी ए बी में नहीं होगा, दोनों अलग अलग बैठेंगे। हम बोलेंगे बिल्कुल गलत बात कर रहे हो जी, अभी मैंने बोला आप सब स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके बोले इनमें से कोई भी स्टूडेंट ही नहीं है, ऐसा तो हो ही नहीं, पहली बात ऐसा तो हो भी नहीं सकता मुझे लग रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि इसने मेरे स्टेटमेंट के अगेंस्ट बात कर दी। नो बी इज ए, हम बोलेंगे भाई बी का कुछ हिस्सा पक्की तौर पे ए के अंदर है, कैसे बोल रहे हो कोई भी बी ए में नहीं होगा, ये भी गलत हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, only first and fourth are correct. आया समझ? चलिए फिर आगे चलते हैं। वेरी गुड, लाइक्स बढ़ा दिए आपने सेकंड्स में, मतलब थैंक यू। चलिए अब तीसरा स्टेटमेंट पे आते हैं, सम ए आर नॉट बी. अब देखिए जब भी आपको नो या नॉट दिखे ना आपके स्टेटमेंट में, तो आपको बस एक काम करना है, दोनों वेन डायग्राम्स को अलग अलग बना देना है। तो यहाँ पे आपने ए को रखा और यहाँ पे आपने बी को रखा, और ए का कुछ हिस्सा बी में कभी भी नहीं आएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है आपके बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम अगर स्टूडेंट्स को आती है तो इसी स्टेटमेंट में आती है, ठीक है।
जिस दिन ये स्टेटमेंट आपका क्लियर हो गया, इट मीन्स पूरा SYLLOGISM आपका क्लियर हो गया, ठीक है। तो one of the, uh, one of the important questions में से एक है ये। uh, आइए इधर, सम ए आर नॉट बी, तो ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा। एक बात याद रखना, जब ये बी की बात करता है ना, जब पीछे ये बी आता है तो ये पूरे बी की बात करता है, कुछ हिस्से की बात नहीं करता, इसलिए इसके पूरे सर्कल के साथ इसका नो का रिश्ता बन जाता है। कंक्लूजन है पहला, एंड, uh, एक सेकेंड, ओके, थोड़ी यहाँ पे गर्मी इस टाइम ज़्यादा हो रही है, ठीक है, तो सॉरी थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ा। इधर आइए, conclusion, some B R A, कुछ बी ए के अंदर दिख रहे हैं क्या? हम बोलेंगे अरे नहीं, दोनों अलग अलग बैठे तो हैं, गलत है। कुछ ए बी के अंदर है क्या? नहीं है, दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी तभी सही करेंगे। ऑल ए आर बी, सभी ए बी के अंदर है क्या? हम बोलेंगे अरे यार ये क्या पूछ रहे हैं, मतलब कि ये दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता। और कभी आप आएंगे क्या? एक बार बताओ, सभी ए बी के अंदर कभी आ भी सकते हैं? ऐसा हो भी सकता है? कभी होगा ही नहीं, ये भी हो गया गलत। All A R B, some B are not A, एक सेकेंड, ये वाला मैंने अभी पढ़ा नहीं है, पहले नीचे वाला कर लेते हैं फिर इसे भी बताएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका गलत। ऑल बी आर ए, सभी बी ए के अंदर दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे ना, कट कर दीजिए। नो ए इज बी, अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप बोलोगे मैम देखिए है तो ये वाला ए बी में नहीं है, ये बोल रहे हैं नो ए इज बी, मतलब कि कोई भी ए बी में नहीं होगा, मतलब ये पूरे ए का सर्कल कभी बी में जाएगा ही नहीं। अगर ऐसा होता तो इसके सर्कल से इस सर्कल का नो का क्रॉस का रिलेशन होता, बट इसमें तो कुछ पार्ट दिखा रखा है ना, तो ये गलत हो जाएगा। नो बी इज ए, कोई भी बी ए के अंदर नहीं है। हम अब बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी बी या फिर बी का कोई भी हिस्सा कभी भी ए के इस पार्ट में नहीं होगा। काफ़ी लोगों के कॉन्सेप्ट्स, आप लोगों ने काफ़ी कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं से सीख रखे होंगे और आपको थोड़ा अलग लग रहा होगा कि मैम आप ये किस तरीके से बता रही हो, पर आई कैन एश्योर यू, जिस दिन आप इस तरीके से क्वेश्चंस को देखने लगेंगे, जिस दिन आपका नज़रिया चेंज हो जाएगा, हर चीज़ भूल जाइए, जो बताया जा रहा है उस पर देखिए और फिर उसे अप्लाई करके देखिएगा, एक भी क्वेश्चन आपका रॉन्ग नहीं होगा। बस एक प्रैक्टिस कीजिएगा इसी ही थॉट के साथ, एक भी आपका क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा, फाइव में से फाइव मार्क्स आपके होंगे, ठीक है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। हमेशा याद रखिए, ये बोल रहा है नो बी इज ए, मतलब वो बोल रहा है कि बी का कोई भी हिस्सा इस पूरे ए में कभी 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 कहीं भी आएगा ही नहीं। आप ऐसे सोच लो कि भाई बी का ये जो पूरा गोला है इसका नो का रिलेशन है ए के इस हिस्से से, इससे है इसका झगड़ा, इससे इसका नो का रिलेशन है। अब ये लोग क्या कह रहे हैं कि भाई इस बी का ना, इस पूरे बी का, इस पूरे ए से ही नो का रिलेशन है। हम बोलेंगे जी इसका तो नहीं पता भाई, बी का इस हिस्से से ए के इस हिस्से से क्या रिश्ता है हमें खुद नहीं पता, तो क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। आई बात समझ में? पॉसिबिलिटी होगा फिर थर्ड राइट होगा। अच्छा श्रेया पॉसिबिलिटी की भी बात कर रही है, तो सबसे अच्छी बात तो यही है कि जो स्टूडेंट्स प्रो लेवल के हैं, जहाँ यहाँ पे जुड़े हुए हैं, मेरे स्टूडेंट्स हैं और मैं उन्हें प्रो लेवल का ही बोलती हूँ, हमने बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस कर रखे हैं, वो भी आज इस फाउंडेशन में हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो इससे सबसे पहले तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जब मैं यहाँ पे खड़ी हो जाती हूँ तो वो लोग कितने भी बिजी हो, कुछ भी कर रहे हो, ज़रूर आते हैं पढ़ने के लिए। और दूसरी बात, जो नए लोगों ने हमें ज्वाइन किया है उनको भी बहुत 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 thank you बोलना चाहूँगी कि यहाँ पे आए हैं और एक यहाँ पे आप अपना एक इंटरेक्शन भी दिखा रहे हैं, आंसर्स भी दे रह, दे रहे हैं, क्योंकि मुझे बहुत नए बच्चों के नाम भी यहाँ पे बार बार दिख रहे हैं, ठीक है। तो हाँ चलिए प्लीज़ रिपीट दिस, ठीक है अभी रिपीट करते हैं। यहाँ पे बी का कोई भी हिस्सा ए के इस हिस्से में नहीं जाएगा, लेकिन ए के इस पूरे गोले में कहीं भी नहीं जाएगा, इसकी हमें गारंटी नहीं है। And when we are not hundred percent sure it means we can conclude, so इसलिए उसे हम रॉन्ग कर देंगे। समझ में आई बात? तो इसमें सही कौन सा होगा? कोई भी नहीं, ठीक है, इसमें कोई भी कंक्लूजन सही नहीं होगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। <coughs> नो ए इज बी, एक बचा है क्या अपना? चलो देखते हैं कौन सा बचा है। एक बचा था some B are not A, इधर भी आ जाइए। ये बोल रहे हैं बी का कुछ हिस्सा ए में नहीं है। हाँ अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, कोई भी बी या बी का कुछ भी हिस्सा ए के इस पार्ट में तो नहीं है, लेकिन इस पूरे ए में नहीं है, इसकी हमें गारंटी नहीं है, ठीक है, इसलिए हम श्योर नहीं है, और श्योर नहीं है तो ये भी हो जाएगा गलत, ठीक है। एक बात याद रखना, कुछ भी ए के इस हिस्से में तो नहीं है पर इस पूरे ए में नहीं है, पता है नहीं पता ना, इसलिए ये गलत हो जाएगा। और यहाँ पे फिर से हम लोगों ने एक बहुत अच्छा बार सेट कर लिया है, मतलब 700 बार कर ली है, किसके वजह से? मेरे स्टूडेंट्स की वजह से, और किसके वजह से, है ना। यहाँ पे जो मेरे श्रेया, निशा, नवजोत और यहाँ पे अनिमा, सभी जो है ये हमारे ही स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो मैम परसेंट बेस्ड भी SYLLOGISM भी पढ़ाओगे ना? हाँ जरूर, एक भी SYLLOGISM का टाइप ऐसा नहीं होगा जो ना कराएं हम यहाँ पे आपको, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब लास्ट है आपका ये पिलर। अब ये जो चार पिलर होते हैं ना किसी भी चीज को, मतलब किसी भी इमारत को बनाने के लिए, वो चौथा पिलर है ये। इसके बाद इमारत बन गई समझिए, बस उसे ऊपर ऊपर फ्लोर बढ़ाते जाने हैं। No A is B, no मतलब क्या होता है, मैंने क्या बोला, जैसे ही नो दिखे नॉट दिखे, आप दोनों ही वेन को, दोनों ही सर्कल्स को अलग अलग बैठा देंगे। नो ए इज बी मतलब कोई भी ए बी में नहीं होगा, तो ए को बिठाया इधर, बी को बिठाया इधर, और ए का कोई भी हिस्सा बी में नहीं होगा। पहला कंक्लूजन, कुछ बी ए है, अभी अभी मैंने आपको बोला एक स्टेटमेंट, आप में से कोई भी स्टूडेंट नहीं है, अब आके कोई कंक्लूजन निकाले, इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट नहीं है, अरे सही बात तो है, ठीक है, जब कोई भी आप में से स्टूडेंट नहीं है तो कुछ ये उठा लीजिए, ये उठा लीजिए, मतलब क्या बोल रही हूँ, आप इनको ले लीजिए, इनको ले लीजिए, कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा, नहीं होगा ना, तो ये बात हो जाएगी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है ना, हाँ है। Some A are not B, some B are A, sorry some A are not B right होगा, फर्स्ट स्टेटमेंट भी कर लेते हैं, ठीक है। तो जब कोई भी ए बी में नहीं है तो कुछ ए भी बी में कभी भी नहीं होगा, ठीक है। अब आ जाती है इस ऊपर वाले स्टेटमेंट की बात, सम बी आर ए, कुछ बी ए के अंदर दिख रहे हैं क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं, ऊपर से नो का रिश्ता है, साफ साफ गलत है, डेफिनेटली फॉल्स है। Some B are not A, फिर से वही बात जो अभी अभी मैंने आपको समझाई थी कि भाई जब कोई भी बी ए में नहीं है तो इसका ये हिस्सा ले लो, ये हिस्सा ले लो, कोई भी हिस्सा ले लो, कभी भी ए में नहीं आएगा, तो ये भी हो जाएगा बिल्कुल सही, श्योरिटी है ना हंड्रेड परसेंट, राइट कर दिया। ऑल ए आर बी, सभी ए बी के अंदर है क्या? ना जी, कहाँ है, दोनों अलग अलग बैठे हैं, ये भी हो जाएगा गलत, और ये तो बिल्कुल स्टेटमेंट के ही विरुद्ध जा रहा है। ऑल बी आर ए, ये सभी बी ए के अंदर है क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं। नो बी इज ए, कोई भी बी ए में नहीं। अब इसमें आप बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, मैम ये तो सही होगा, अरे ये तो गलत होगा, आप ऐसे बोलते हैं। गलत क्यों होगा? इसने बोला मैंने तुमसे करी दुश्मनी, तुम्हारे घर में कर दी नो एंट्री। इसके घर का कोई भी बालक, कोई भी रिश्तेदार कभी भी इसके घर नहीं जाएगा, तो भाई इसके घर से भी तो नो एंट्री हो रखी है, गेट बंद है, कैसे चले जाएंगे वहां पे? तो ये बोल रही है आ, कोई भी बी ए में नहीं होगा, तो बिल्कुल सही बात है ना। जब यहाँ से नो एंट्री है, इस सर्कल से, इस सर्कल की नो एंट्री है, तो यहाँ से भी नो एंट्री है, ये दोनों साइड से इक्वल दुश्मनी निभाई जा रही है, ठीक है, बिल्कुल सही हो जाएगा। सम ए आर बी, कुछ ए बी के अंदर दिख रहे हैं क्या? अरे दोनों अलग अलग बैठे हैं, गलत हो गया। तो आंसर क्या हो गया? Second, third and second last are the correct answer. यही है two three six, two three six. Neha का भी यही है, वेरी गुड नेहा। अमिता, अमित राव ने भी यही किया है, यहाँ पे अजय का भी ये है, very good very good very good. Okay चलिए फिर आगे चलते हैं। हम्म। अब आती है, चलो अब इनके एप्लीकेशन भी करते हैं, देख लिए चार पिलर्स बन चुके हैं, आ, आ जाइए अब इसके एप्लीकेशन करते हैं। तो ये है हमारा पहला क्वेश्चन, बिल्कुल बेसिक वाले सिलॉक्स पे, और फिर हम देखेंगे आइदर और केसेस में क्या क्या चीजें होती है। आइए, सम बॉयज आर स्टूडेंट्स, कुछ बॉयज स्टूडेंट्स हैं, तो बॉयज का कुछ हिस्सा स्टूडेंट्स में आ गया, ऑल स्टूडेंट्स आर टीनेजर्स, ये सभी स्टूडेंट्स टीनेजर्स के अंदर आ गए। पहला कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन क्या है? सभी टीनेजर्स स्टूडेंट्स हैं। क्या ये सभी टीनेजर्स स्टूडेंट्स के अंदर दिख रहे हैं? अभी अभी हमने एक सभी ए बी है पढ़ा था। क्यों पढ़ा था? इसलिए पढ़ा था। जब मैं बोल रही थी ये ए है और ये बी है, जब मैं बोल रही थी सभी बी ए है, ऑल बी आर ए, तो मैंने, तो आपने क्या बोला कि नहीं मैम हमें नहीं पता कि बी का ये हिस्सा ए में है कि नहीं है, तो हमें जब श्योरिटी नहीं है तो हम कैसे बोल दें। तो यहाँ पे यही बोल रहे हैं सभी टीनेजर्स स्टूडेंट्स हैं, ये सभी टीनेजर्स के अंदर है क्या, स्टूडेंट के अंदर है? बोलेंगे नहीं नहीं हमें नहीं पता, कट करिए। और ये मैं क्यों बोल रही हूँ, आप बोलेंगे मैम आप ये क्यों बोल रही है, हमें नहीं पता, हमें पता है ये नहीं है। मैं बोलूँगी नहीं पता, क्योंकि इसका स्टूडेंट से क्या रिश्ता है एक्चुअली हमें कुछ पता ही नहीं है, ना सम का, ना ऑल का और ना ही नो का। ठीक है, चलिए। Some boys are teenager, boys का कुछ हिस्सा टीनेजर के अंदर है। अरे टीनेजर का गोला ये, बॉयज का ये, हाँ ये है, सही है। सही कब कर रहे हैं, कुछ समझ में आई बात? जब हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। और गलत कब कर रहे हैं? जब हमें खुद कुछ पता ही नहीं है तो गलत कर दीजिए। ठीक है, very good, thank you for sharing the session and I know कौन कर रहे हैं ये शेयर, मेरे स्टूडेंट्स ही कर रहे हैं। तो एक बार इन लोगों की संख्या कम होती है और मेरे को पता चल जाता है ये लोग सब शेयर करने गए हैं। uh, तो थैंक यू बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। No flower is mango, no A is B. No देखते ही दोनों मैंगो अलग अलग बैठा दीजिए, तो कोई भी फ्लावर मैंगो में नहीं होगा। नो मैंगो इज चेरी, कोई भी मैंगो चेरी नहीं है। अब यहां से मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। इन्होंने बोला पहले कि भाई कोई भी फ्लावर मैंगो में नहीं होगा, फिर ये बोलते हैं कोई मैंगो चेरी में नहीं है। ये लीजिए, कोई भी मैंगो चेरी में भी नहीं है। अब पहला conclusion, no flower is cherry, कोई भी फ्लावर चेरी में नहीं है। अब इन, फिर कोई कुछ स्टूडेंट्स आ जाएंगे मैम सही है सही है, ठीक है, और यहाँ पे मुझे दिख भी गया, कह भी दिया सही है, ठीक है। तो जल्दी से देखते हैं कि ये गलत है। इसने क्या बोला, इसने फ्लावर और चेरी के बारे में एक बात कह दी, ठीक है। बहुत गर्मी हो रही है यहाँ पे। चलिए यहाँ पे इसने फ्लावर के बारे में और चेरी की बात कर दी। अब देखिए एक एग्जांपल लेते हैं, और यहाँ पे मैंने ले लिया हमारी फेवरेट निशा को, अदिति को और नेहा को। एन ट्रिपल एन हो गए, नहीं एन ए एन हो चुके हैं, ठीक है, आ, नान हो चुके हैं। तो यहाँ पे हमारी निशा है, ये है हमारी अदिति और ये है हमारी नेहा, और ये तीनों ही हमारे स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे हम 800 पार कर चुके हैं। अरे वाह, मेरी तो खुशी का ठिकाना ही नहीं है। थैंक यू एवरीवन। चलिए आइए, थैंक यू बच्चों।
ये है निशा। निशा बहुत प्यारी लड़की है पहली बात, और ये दोनों भी। अब देखो निशा की बट स्टिल नेहा से दुश्मनी हो गई किसी भी समहाउ, और अदिति से भी दुश्मनी हो गई। इन दोनों की, निशा की इससे दुश्मनी हो गई और निशा ने इससे भी दुश्मनी कर ली। अब ये दोनों एनिमीज हो गए। तो इसका मतलब ये है क्या ये नेहा और अदिति भी एक दूसरे की दुश्मन हो जाएगी? हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है क्या? अरे एक बात बताओ, दोस्त दो जो आपके दुश्मन होते हैं वो दोनों दोस्त भी तो हो सकते हैं, ऐसे बोलते भी है ना। तो एक I think ऐसी कोई लाइन भी है, बहुत यूज़ करते हैं, जो दुश्मन होते हैं, दुश्मन दुश्मन दोस्त होते हैं। तो यहाँ पे नेहा और आदिति के बारे में एक्चुअली इनका क्या रिलेशनशिप है किसी को नहीं पता। ये दोस्त भी हो सकते हैं, ये दुश्मन भी हो सकते हैं और ये बेस्टीज भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए कभी भी फ्लावर का चेरी से कोई रिश्ता आप नहीं बता सकते। इसकी दुश्मनी इससे, इसकी दुश्मनी इससे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फ्लावर की दुश्मनी चेरी से हो जाएगी या फिर फ्लावर की दोस्ती चेरी पे है। इन दोनों पे शक रहता है हमेशा, इन दोनों पे हमेशा शक रहेगा कि ये अनजान बन रहे हैं पर दोस्त हो सकते हैं और ये दुश्मन भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ हटा देते हैं और यहाँ पे आ गए हैं हम। पहला वाला नो फ्लावर इज चेरी, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, फ्लावर और चेरी दुश्मन है कि दोस्त है हमें नहीं पता, हटा दीजिए। सम चेरीज आर मैंगोज, कुछ चेरी मैंगो के अंदर है क्या? अरे दुश्मन ही है जी, कैसे हो जाएंगे, गलत हो जाएगा। क्या हो गया, दोनों ही अपने अपने में गलत हो गए, तो दोनों ही गलत है, तो आंसर क्या होगा, नाइदर फॉलोज, ठीक है। तो ये सभी का बिल्कुल सही था। नेक्स्ट, आई होप एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा। और यहाँ पे हमें इसे हज़ार तक ले जाना है और अभी हमारे पास कितना टाइम है, बीस मिनट है। और <laughs> ठीक है, <laughs> संजय कह रहे हैं झगड़ा भी आपने ही कराया है मैम, सब मैम पे ही डाल दो, वो बस इल्यूजन था, ऐसे कोई झगड़ा नहीं है। चलिए आइए, सम पप्स आर काउज, कुछ पप्स काउज में है, पप्स का कुछ हिस्सा काउज में आ गया। No kittens are pups, kittens शायद कैट्स के बच्चों को कहते हैं ना। नो किटन्स आर पप्स, ठीक है। अब नो का रिश्ता है किसका, पप्स का और किटन्स का। तो नो का देखते ही ना दोनों लाइन को पहले तो अलग अलग बना दीजिए। अब यहाँ पे किटन आ गए और कोई भी कप, कप बोल रही हूँ, पप, कोई भी पप्स किटन में नहीं होंगे। पहला conclusion, no pups are kitten, कोई भी पप किटन में नहीं है ना, दिख रहा है, सही चीज है, दोनों जगह से है ना झगड़ा, नो एंट्री है ना, यहां से भी है तो भाई यहां से भी होगी, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, मतलब ये अपना वाला, अगर तुम दुश्मनी कर रहे हो तो हम भी कम नहीं है, दुश्मनी रहो। फिर इधर आओ, कुछ काउस किटन है, काउ का कुछ हिस्सा किटन में है क्या? अरे बेचारी काउ इधर किटन इधर, हमें नहीं पता, जब नहीं पता तो When we are not 100% sure, it means that conclusion must be wrong. Next question पे आते हैं। तो इफ ओनली फर्स्ट सभी का सही है, very good, well done guys. और लाइक्स भी कर दीजिए भाई, थोड़ा लाइक की संख्या बढ़ाओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से, बॉयज और थीव्स। बॉयज के साथ थीव्स क्यों लिखा गया है यहाँ पे, और डिकॉइट्स क्यों लिखा गया है? <laughs> कुछ अच्छा भी हो सकता था। I am really sorry, boys तो बुरा मान जाएंगे हमारी class के कि ये क्या मैम। ये सब मैंने बोला था ना स्टार्टिंग में ही मैंने कह दिया था, स्टेटमेंट ट्रूथ होती है, पर यहाँ पे आ, मतलब हमें मानना होता है, ये ज़रूरी नहीं है ट्रूथ हो, पर ये मानना पड़ता है। सभी का आंसर आना स्टार्ट हो गया है, वेरी गुड, वेल डन। आइए, सब बॉयज आर थीव्स, कुछ बॉयज थीव्स में आ गए, थोड़ा अच्छे से बना देते हैं, ठीक है। ऑल थीव्स आर डेकॉइट्स, ये सभी थीव्स डेकॉइट्स में आ गए, ठीक है। पहला कंक्लूजन, कुछ बॉयज डेकॉइट्स हैं, बॉयज का कुछ हिस्सा डेकॉइट्स में है क्या? हाँ जी ये है, तो तो सही हो गया। ऑल डेकॉइट्स आर बॉयज, ये सभी डेकॉइट्स बॉयज के अंदर बैठे हैं क्या? नहीं जी, हमें नहीं पता। जब नहीं पता तो वो रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं। एंड योर नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वेरी गुड, वन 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 वन। और यहाँ पे धमाके वाला साइन भी भेजा जा रहा है, तो धमाका आप लोगों को ही करना है। धमाका क्या होता है आप सभी को पता होगा। यहाँ पे स्ट्रेंथ बढ़ानी है और इस संख्या को 900 पार तो लेके जाना ही है, है ना। चलिए <clears throat> कौन चोर है, हाथ उठाओ। कोई नहीं है यहाँ पे, दोनों रॉन्ग। ओके, ये दोनों रॉन्ग बता रहे हैं, लेट अस सी। कुछ बॉयज स्टूडेंट्स हैं, तो बॉयज का कुछ हिस्सा स्टूडेंट्स में है, सभी स्टूडेंट्स टीनेजर हैं, ये सभी स्टूडेंट्स टीनेजर के अंदर आ गए। पहला conclusion, your first conclusion is all teenagers are students. क्या ये सभी टीनेजर स्टूडेंट के अंदर है क्या? हम बोलेंगे भाई ये वाला हिस्सा है कि नहीं है, हमें नहीं पता। जब नहीं पता तो गलत हो जाएगा। कुछ बॉयज टीनेजर है, बॉयज का कुछ हिस्सा टीनेजर में, हाँ जी ये हिस्सा है तो टीनेजर वाले गोले में बिल्कुल सही है। तो क्या हो जाएगा, if only conclusion second follow. Very good very good very good. मैं डेकॉइट हूँ। हाँ, क्या है आप लोग पीछे ही पड़ गए उस वाले क्वेश्चन के, इतना नहीं लेना है दिल पे आपको। चलिए, Now it's the time कि हम आइदर और, देखो आज कॉन्सेप्ट पे बेस्ड classes चल रही है, तो ये जो क्वेश्चंस थे ये बस आपके पिलर्स का काम कर रहे थे, मतलब कि आपका बेस का काम कर रहे हैं। अब हम एक और नया बेस बनाने जा रहे हैं आइदर और केसेस का। इनके ऊपर Practice मैं आपको नेक्स्ट सेशन में कराऊंगी बहुत सारी। अभी जो हमने क्वेश्चंस करे वो बस कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए किए हैं, बट एक्चुअल क्वेश्चंस हम कल करेंगे इन्हीं कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आइदर और केसेस क्या होते हैं? आइदर और केसेस के लिए जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक स्टेटमेंट दे रखा है, यदि आपका कथन है सम ए आर बी, मतलब कुछ ए बी है, और फिर आपका कथन है some B are C. Writing पे मत जाना मेरे बच्चों, ऐसी राइटिंग है, ठीक है। मुझे बहुत लोग बोल भी चुके हैं मैम राइटिंग थोड़ा सम, मतलब थोड़ा अच्छा नहीं है। मैं बोलती हूँ कोई नहीं, उसका क्या लेना है, रीजनिंग से राइटिंग का क्या मतलब है, ठीक है। तो थोड़ा आप लोग भी एडजस्ट कर लेना, समझ तो रही होगी, समझने लायक है ना। बस कुछ बी सी है, ठीक है, बस ये है हमारा स्टेटमेंट। अब इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम एक बना देंगे डायग्राम। तो वेन डायग्राम बनाते हैं पहले कि भाई ए का कुछ हिस्सा पहले तो बी में आ जाएगा और फिर बी का कुछ हिस्सा सी में चला जाएगा, ठीक है। अब हमें यहाँ पे ए से बी का रिश्ता पता है, बी से सी का रिश्ता पता है, क्या पर क्या आपको ए से सी का रिश्ता पता है? आप बोलेंगे हमें नहीं पता मैम, भाई दूर दूर बैठे हैं, हमें क्या पता इसका सम नो ऑल क्या रिश्ता है, हमें नहीं पता। तो अब क्या करेंगे, अब अगर ये आपको कुछ कंक्लूजन देते हैं नीचे, कंक्लूजन मैं यहाँ पे लिख रही हूँ आपका और वो इंग्लिश में ही लिख रही हूँ, हिंदी में समझा दूंगी, ठीक है। पहला कंक्लूजन, पहले ये बोलते हैं सम ए आर सी, फिर ये बोलते हैं सम ए आर, एक सेकेंड, not सी, ठीक है, ऐसे बोला। पहला कंक्लूजन क्या है कि कुछ ए सी है, ए का कुछ हिस्सा सी के अंदर दिख रहा है क्या, हमें नहीं पता, तो हम बोलेंगे भाई ये तो गलत है। दूसरा क्या है, some A are not C, A का कुछ हिस्सा सी के अंदर नहीं है क्या? अब देखो ये ग-, ये मत बोलना मैम नहीं है नहीं है, ये फिर मैं, मेरे को अच्छा नहीं लगेगा। अभी अभी हमने बताया है ना, जब तक आपको ना ऐसे क्रॉस नहीं दिखता ना तब तक नो नहीं मानते, मतलब कोई रिश्ता ही नहीं मानते अगर ये क्रॉस नहीं दिख रहा है तो। दोनों बस अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता इनका रिश्ता। ये बोल रहा है कुछ ए सी में नहीं है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, तो इसे भी कर देंगे गलत। ये दोनों गलत हो गए। जैसे ही ये दोनों गलत हुए, अब आपकी डायरेक्ट आपकी नजर कहाँ जानी चाहिए, इनके एलिमेंट्स पे। क्या है, यहाँ पे भी ए है, यहाँ पे भी ए है, सी यहाँ पे भी है, सी यहाँ पे भी है, दोनों में क्या है, दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत है। दूसरी चीज, दोनों के ही एलिमेंट सेम है। और तीसरी चीज हमें चाहिए होती है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, और one of the complementary pairs में से एक ये ही है जो है सम और सम नॉट. तो आपको यहाँ पे तीन स्टेप्स फॉलो करने होते हैं, बहुत बहुत, मैं बहुत इजीली आपको बताने वाली हूँ। अब देखो आइदर और का रूल क्या होता है, ठीक है। तो ये आपका आइदर और केस है, ये आपका आइदर और केस है। भाई क्यों है? क्योंकि आइदर और के सभी स्टेप्स इसने फॉलो कर लिए। और यहाँ पे अब मैं आपको बताती हूँ कि एक्चुअली आइदर और में हमें क्या चीज़ चाहिए होती है, ठीक है। ठीक है, आइदर और के लिए आपको क्या क्या चीज़ चाहिए होती है। फॉर आइदर और सबसे पहला स्टेप, स्टेप वन, पहला step, both the conclusions should be wrong individually. दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत होने चाहिए। Both, both the conclusions should be wrong. अब ये नोट्स आप बनाएंगे भाई, ये लाइफ लॉन्ग रहेंगे आपके साथ, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और ये फर्स्ट एंड लास्ट नोट्स होने चाहिए, मैं तो यही चाहती हूँ। Both conclusions should be wrong individually, दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत होने चाहिए, wrong individually. Both conclusions should be wrong individually. Step 2 आपका क्या होता है? ये पहले तो ये चीज फॉलो करनी चाहिए, ये भी लाइन से चलना चाहिए, पहले दोनों गलत होने चाहिए। दूसरी चीज आप देखते हैं that elements of both the conclusions should be same. Elements या फिर वेरिएबल्स, या फिर वेरिएबल्स, तत्व दोनों ही निष्कर्ष के सेम होने चाहिए, शुड बी सेम, ठीक है। एलिमेंट्स वेरिएबल सेम होने चाहिए दोनों ही कंक्लूजन के। तीसरा स्टेप क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। अब देखो जितनी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बता रही हूं ना, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कितनी होती है? तीन कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होती है। कौन सी कौन सी? यहां पे लिख रही है, हमेशा याद रखना, बस ये तीन ही होती है। एक होती है आपकी सम प्लस नो, एक होती है आपकी सम प्लस सम नॉट, कुछ और कुछ नहीं, और एक होती है ऑल प्लस सम नॉट, मतलब सभी और कुछ भी नहीं। अब इसके अंदर भी मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग सा आपको फैक्ट बताने वाली हूँ, शायद आपको आज तक पता नहीं होगा, तो यहाँ पे मुझे वो बताना चाहिए, ओके ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे आ, चलिए, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर तीन होती है, some plus no, some plus some not and all plus some not, ठीक है। तो पहले तो ये फॉलो होना चाहिए, फिर ये और फिर तीसरे, इनमें से एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर आपको मिलनी चाहिए, तो वो केस क्या हो जाएगा, आइदर और हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आइए, नेक्स्ट। अब पहला क्वेश्चन आया है। अब देखो मैंने आइदर और केसेस पे आपको कुछ क्वेश्चंस लाए हो आपके लिए। द ओके चलिए, सम गुड आर मैन, कुछ गुड मैन में आ गए, सभी मैन कैश हैं, ये सभी मैन कैश के अंदर आ गए। नो कैश इज चेक, अब देखिए कोई भी कैश चेक नहीं है, मतलब जैसे ही नो दिखा दोनों मैन बन जाएँगे अलग अलग। चेक लिखा यहाँ एंड कोई भी कैश चेक में नहीं होगा, ठीक है। चलिए पहला कंक्लूजन, कोई भी मैन चेक नहीं है। अब इधर देखिए मैन का कोई भी हिस्सा चेक में नहीं है, कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है क्या? देखो जरा ध्यान से देखिए। आप बोलेंगे मैम कैश का कोई भी हिस्सा चेक में नहीं जाएगा, भाई कैश के अंदर पूरा मैन बैठा है। अब ये जो व्यक्ति है ये भी कभी भी चेक में नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, तो श्योरिटी है तो राइट कीजिए ना, ये तो बिल्कुल सही है फिर, है ना। आगे देखिएगा एक minute, some good are man, all man are cash, no cash is cheque. आगे देखते हैं, some cash is good, cash का कुछ हिस्सा गुड में है, हाँ जी है, ये है तो बिल्कुल सही है, दोनों पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, तो बोथ सही हो जाएँगे, दोनों ही आ, सही हो जाएँगे, ठीक है। चलिए, और स्टूडेंट्स पूरा एफर्ट लगा रहे हैं, I know, मुझे सब पता चल जाता है, <laughs> टेलीग्राम पे भी मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं, तो थैंक यू बच्चों, आपने इतना कर दिया। ये हम अभी आठ सौ चौंतीस है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो ये ये हमारी बॉन्डिंग शो करता है और आपने इतना किया है, मैं इससे बहुत खुश हूँ। ये बहुत बड़ी संख्या है जिसमें हम जुड़े हुए हैं, ठीक है। Thank you, thank you everyone, share करने के लिए भी और यहाँ पे इतना प्यार दिखाने के लिए, मुझे, मेरे लिए वो बड़ी बात है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, ये वाला क्वेश्चन प्लीज कीजिएगा। चलिए नन नन आइए। ऑल फ्रूट्स आर मैंगो, ये सभी फ्रूट्स मैंगो में है। ऑल मैंगो आर ऑरेंज, ये सभी मैंगो ऑरेंज में है। सम ऑरेंजेस आर पपाया, कुछ ऑरेंजेस पपाया के अंदर है, ये लीजिए, ठीक है। आप देखिए सब पॉजिटिव दिख रहा है, जल्दी से देखते हैं कंक्लूजन क्या है। सभी मैंगो फ्रूट्स हैं, क्या ये सभी मैंगो इस फ्रूट्स के अंदर दिख रहे हैं क्या? वही वाला हो गया ऑल ए आर बी वाला। क्या ये सभी मैंगो इस फ्रूट्स के अंदर दिख रहे हैं? हम बोलेंगे हमें नहीं पता, ये वाला हिस्सा इसके अंदर है कि नहीं है, ये हटाइए, गलत कर दीजिए क्योंकि हमें नहीं पता। श्योरिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। कुछ पपाया फ्रूट्स है, पपाया का कुछ हिस्सा इस फ्रूट्स के अंदर है क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं। अभी बात याद रखना, दोनों अलग अलग बैठे हैं, मतलब कि अगर यहाँ पे कोई हमारे रंजीत बैठे हैं और यहाँ पे अभिषेक बैठे हैं, तो ये दोनों अलग अलग सिटी में कहीं बैठे हैं, इनके बारे में मुझे खुद नहीं पता, तो मैं कौन होती हूँ इन पर टिप्पणी करने वाली।
मतलब कि मुझे जब श्योरिटी नहीं है कि ये दोनों आ, क्या है, ये दोनों फ्रेंड्स हैं कि एनिमीज हैं, नहीं पता ना, तो मैं नहीं बोलूँगी कुछ, ठीक है, क्योंकि मैं डेफिनेट केस में बोलने जा रही हूँ। पर हाँ, आगे जब पॉसिबिलिटी आएगी ना तो तो फिर हम हम तो लोग हैं, फिर लोगों का काम है कहना, फिर तो हम कहेंगे हो सकता है ये दोनों दुश्मन हो, हो सकता है ये दोनों भाई हो, तो हो सकता है लगा के हम काफ़ी कुछ बोल जाएंगे। कुछ पपाया फ्रूट्स है, पपाया का कुछ हिस्सा फ्रूट्स में है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, गलत हो गया, ठीक है। <coughs> हम्म आइए, तो ये दोनों दोनों ही गलत हो जाएंगे, मतलब कि नन फॉलोज, ठीक है, none follows, neither first nor second follows. और यहाँ पे नवनीत सर भी आ चुके हैं and he saying share everyone and make thousand cross. तो जल्दी से मैं भी आपसे अब ये कहूँगी और कहना बनता है क्योंकि हम ऑलरेडी यहाँ पे साढ़े आठ सौ तक पहुँच चुके हैं, तो जल्दी से एक बार भाई अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर करिए और यहाँ पे हज़ार की संख्या में अपन सब होने चाहिए, वो भी इतनी रात में, है ना। चलिए, तो सब गए हैं, मैं समझ गई हूँ सब गए हैं मेरे स्टूडेंट्स यहाँ पे शेयर करने और नवनीत सर के स्टूडेंट्स। चलिए, सभी गार्डन स्कूल्स में है, सभी गार्डन स्कूल में आ जाएंगे, सभी स्कूल्स कॉलेजेस है, ये सभी स्कूल्स कॉलेजेस हो गए। पहला कंक्लूजन, सभी गार्डन कॉलेजेस है। एक बात बताइए, इसने बोल दिया भाई ये सभी गार्डन स्कूल में है, ये सभी स्कूल कॉलेज में है, तो ये गार्डन तो खुद कॉलेज में आ रहा है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है ना? हाँ जी है, तो ये हो जाएगा बिल्कुल सही। Some gardens are not colleges. अब देखो एक बात याद रखना, इसे मैं देखते ही कैंसिल कर दूंगी। क्यों? क्योंकि जब भी आपकी स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है तो कंक्लूजन कोई भी नेगेटिव होगा ही नहीं, लेकिन कौन से केस में? डेफिनेट केस में, निश्चित रूप वाले केस में। मतलब यहाँ पे जैसे ही आपने नॉट देखा और सभी स्टेटमेंट आपके पॉजिटिव थे तो इसको देखते ही काट दीजिएगा, पहला कंक्लूजन ही सही होगा। आप सभी सही हैं बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट, जल्दी करेंगे। हम्म अब हमने अभी हमने मैंने आपको थोड़ा सा घुमाया था, अब आ रही, अब आपका ये जो केस है ये थोड़ा सा आप आइदर और से रिलेट कर सकते हैं, तो प्लीज रिलेट कीजिएगा। First time in my class, okay. नमस्कार करता हूँ मैम, नमस्ते। चलिए, all lotus are lilies, sorry all lotus are flowers, तो ये सभी लोटस फ्लावर्स में आ गए।
नो लिली इज लोटस, अब कोई भी लिली लोटस में नहीं है, नो देखते ही ना दोनों मैन को अलग अलग बिठा दीजिए। ये लीजिए लिली लिखा है यहाँ पे और कोई भी लोटस लिली में नहीं होगा। पहला conclusion, no lily is flower, कोई भी लिली फ्लावर में नहीं है। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी लिली कहाँ नहीं है, लोटस में नहीं है, लेकिन इस पूरे फ्लावर में कहीं भी नहीं है, इसकी हमें गारंटी नहीं है, और गारंटी नहीं है तो ये गलत हो जाएगा जी। सम लिलीज आर फ्लावर्स, कुछ लिली फ्लावर में दिख रहे हैं कि अरे ये यहाँ बैठा है, ये यहाँ बैठे हैं, हमें नहीं पता, तो ये भी हो जाएगा गलत। दोनों गलत हो गए। अब थोड़ा माइंड चलाना, अरे दोनों ही कंक्लूजन अपने अपने में गलत है, दोनों के ही निष्कर्ष के जो, अ, वेरिएबल्स हैं, जो तत्व हैं, वो सेम है, लिली लिली फ्लावर फ्लावर। तो तीसरा स्टेप क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कितनी होती है, तीन होती है, उसमें से एक कौन सी होती है, सम प्लस सम नॉट। यहाँ पे क्या दे रखा है, नो, और एक होती है सम प्लस सम नॉट और एक होती है सम प्लस नो। यहाँ पे दे रखा है सम और एक में नो, तो ये हमारी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन गई और हो गई सम प्लस नो वाली, इसलिए क्या हो जाएगा, आइदर फर्स्ट और सेकंड फॉलोज। ठीक है, बिल्कुल बेसिक बता रहे हैं और कल इसे ही और, अ, ज़्यादा, अ, अ, एक और स्टेप आगे लेके जाएंगे इसे, आप सभी ज़रूर जुड़िएगा वहाँ पे भी। पॉसिबिलिटी, अब आ जाते हैं पॉसिबिलिटी पे, but now it's the time to wind up the session and, uh, एक मिनट बचा है, बट स्टिल आज जान लगा दी मैंने, तो अपनी साइड से लगाई ही थी, पर मैंने ये भी देखा जो मुझे शायद आज बहुत दिनों बाद, अ, मतलब रियलाइज़ हो रहा है, बहुत अच्छा भी लग रहा है। थैंक यू एवरीवन, सभी को बहुत बहुत शुक्रिया इस सेशन को, अ, बहुत मज़ेदार सेशन बनाने के लिए, और जो आपने शेयर किया है मैं समझ जाती हूँ, अ, कैसे बहुत तेज़ी के साथ आप लोग इसे शेयर कर रहे थे और बहुत लोगों को आपने हमारे साथ जोड़ा है यहाँ पे। तो सबसे पहले मेरे स्टूडेंट्स का सबसे पहले मैं शुक्रिया करूँगी कि उन लोगों ने शेयर किया इसे दूर तक और यहाँ पे 900 पार करवा दिया, करवा ही दिया। ठीक है, अ, मैंने बोला था और आपने कर दिया, तो थैंक यू एवरीवन, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। पॉसिबिलिटी, अब मैं क्योंकि समय की थोड़ी सी मेरा मन नहीं कर रहा है जाने का, मैं इसे 12 बजे तक भी कंटिन्यू करा सकती हूँ, बट स्टिल यहाँ पे हम, अ, वाइंड अप करेंगे क्योंकि इसके बाद डायरेक्ट मैथ्स की class है।
अरे वाइंड अप नहीं करना है, इतना बढ़िया आपने परफॉर्म किया आज, लिटरली मैं तो बहुत खुश हुआ मैम की class देख के। तकरीबन 900 बच्चे यहाँ पे live थे और बहुत सारे बच्चे यहाँ पे मतलब इस समय इतना प्यार दिखा रहे हैं, मतलब थैंक यू सो मच यार। मतलब मैं शब्द नहीं मेरे पास बोलने के लिए जो इतना शानदार अपने सपोर्ट दिखाया है, मतलब अनबिलीवेबल है। और अभी तो मैथ्स की class बाकी है, बाकी है यार, है ना। तो मैथ्स की class में भी जुड़ना है आप लोग को इसके बाद, ठीक। तो तकरीबन 700-800 लोग रूपम मैम में थे।
हज़ार तकरीबन पहुंच गए सोना मैडम की class में, तो है ना, नौ सौ प्लाट तो करा ही दिया।
900 पार तो करा ही दिया और सब मेरे स्टूडेंट्स का ही कमाल है।
नहीं, लिटरली बहुत अच्छा लग रहा है कि जिस हिसाब से मतलब बच्चे यहाँ पे रुझान दिखा रहे हैं, लिटरली आप सब लोग प्रो प्रो बनने वाले हैं ना, तो बिल्कुल प्रो बनना ही आप सभी लोग को है यहाँ पे, और बिल्कुल बिगनर टू प्रो बनना ही बनना है।
Pro, beginner to pro, हाँ।
इसके बाद नेक्स्ट class मैथ्स की होगी, तो आप मैम कंटिन्यू करेंगे, उसके बाद मैं यहाँ पे कंटिन्यू करूँगा आपके साथ में, माहौल बनेगा ज़बरदस्त। Ma'am आना मैथ्स की class में, ठीक है भाई, चलिए thank you.
Thank you sir, thank you, thank you. हाँ हाँ हाँ, थैंक यू सर। यहाँ पे अब मैं इस सेशन को यहाँ पे वाइंड अप करूँगी और बहुत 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 मैं सच में बहुत, मेरी स्माइल से पता चल रहा होगा ना मैं कितनी खुश हूँ, मैं बता भी नहीं सकती हूँ, शब्द भी नहीं है मेरे पास। तो मुझे बहुत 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 खुशी हो रही है। आ, हमें जो सपोर्ट दिखता है, हमें जो आप लोगों का प्यार दिखता है वो यहाँ पे इस स्क्रीन पे ही दिखता है। तो यहाँ पे थैंक यू एवरीवन शेयर करने के लिए। मुझे पता है 900 पार हो गया ना, मेरे लिए वो बहुत बड़ी बात है। थैंक यू एवरीवन, और इसे हज़ार पार भी ज़रूर करेंगे, वो दिन भी आएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बस कल पॉसिबिलिटी पे लेके जाऊंगी, पॉसिबिलिटी के बाद बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। आ, किसी भी कोर्स में एनरोल कराने के लिए, चाहे आप ibps clerk में कराएं या फिर आप ibps rrb की बैच में एनरोल कराना चाहते हो, तो आप क्या कर सकते हैं, adda247 की ऐप से उस बैच में एनरोल करा सकते हैं। वो सभी बैचेस आपको bank महापैक और bank महापैक प्लस में मिल जाती है। तो किसी भी bank महापैक में एनरोल कराते समय आपको प्री से इंटरव्यू तक की तैयारी करा दी जाती है। कूपन कोड हमेशा यूज़ कीजिएगा वाई चार सौ चालीस, तो आपको मिल जाएगा 78% का डिस्काउंट, ठीक है, 78% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये मेरा कोड है, अगर आप किसी भी कोर्स में एनरोल कराते हैं इस कोड के थ्रू तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ऑनेस्टली बात है। और क्या, आ, आगे देखते हैं और क्या है भाई। टेस्ट सीरीज़ या किसी बुक, मैं आपको एस रीजनिंग रिकमेंड करती हूँ भाई, इसे ज़रूर लगा लीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर, बहुत बढ़िया बुक है। एक्चुअली मैंने, मैं तभी बोलती हूँ जब मैंने खुद पर्सनली उसका एक एक क्वेश्चन देखा हो और उसको सॉल्व किया हो। बहुत बहुत प्रो लेवल की बुक है, ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है अपने दोस्त से ले लीजिएगा, वरना यहाँ से ऑर्डर करवा दीजिएगा, पर लगाइएगा ज़रूर बुक, है ना। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और कल मैं आपको फिर से मिलूंगी इसी एनर्जी के साथ यहाँ पे, और आप भी इसी एनर्जी के साथ मिलने चाहिए रात 10 बजे। इसे कंटिन्यू करेंगे और बनेंगे बिगिनर से प्रो, ठीक है। Thank you everyone, good night, see you tomorrow, bye bye and thank you again for sharing the session.